हेलो फ्रेंड्स, साल 2021 ख़त्म होने को है और साल 2022 शुरू होने वाला है और हर साल की तरह इस साल भी MDRT qualify करने के लिए target डिसाइड हो गया है। तो आज के वीडियो में हम इसी पर चर्चा करेंगे। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि साल 2022 के लिए MDRT, COT और TOT के लिए काउंसिल ने मिनिमम बिजनेस डिक्लेयर कर दिया है। तो आइए देखते हैं कितना बिजनेस ज़रूरी है। अगर बात करें कमीशन वाइज तो एक एजेंट को MDRT, COT और TOT को Achieve करने के लिए कमीशन वाइज कितना चाहिए, तो MDRT के लिए चाहिए seven lakh ninety five thousand nine hundred rupees और COT के लिए चाहिए twenty three lakh eighty seven thousand seven hundred rupees and वहाँ TOT के लिए चाहिए forty seven lakh seventy five thousand and four hundred rupees. तो बात करते हैं प्रीमियम वाइज, एक एजेंट को कितना प्रीमियम कलेक्ट करना चाहिए जिससे वो अपना MDRT, COT और TOT को Achieve कर लेगा। तो सबसे पहले बात करते हैं MDRT की। MDRT के लिए thirty one lakh eighty three thousand six hundred rupees, COT के लिए ninety five lakh fifty thousand eight hundred rupees and TOT के लिए one crore ninety one lakh one thousand six hundred rupees. तो फ्रेंड्स, ये target पूरा करने के लिए कमीशन वाइज देखिए या प्रीमियम वाइज देखिए, आपके पास कितना समय है। आपके पास जो टाइम है वो है 1 जनवरी 2022 से 31 दिसंबर 2022। जी हाँ फ्रेंड्स, यानी आपके पास सिर्फ एक साल का टाइम है अपना target Achieve करने के लिए। MDRT काउंसिल नया target डिसाइड करेगी, तो आज से ही शुरू हो जाइए अपने target की तरफ। फ्रेंड्स, MDRT क्या है, MDRT के क्या-क्या बेनिफिट्स हैं, इन सभी जानकारी के लिए आप हमारे पुराने वीडियोस को देख सकते हैं। आपको मैं सारे लिंक अपने डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी और आप इस वीडियो के लास्ट में भी वो लिंक आपको मिल सकते हैं।